नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल KaivalyaAcademy पर। देखिए, यह आधुनिक भारत का सीरीज चल रहा है जिसमें आज हम बात करेंगे गवर्नर, गवर्नर जनरल और वायसराय के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले देखिए, आप लोग जानते ही हैं कि हम प्रश्नोत्तर के माध्यम से हमेशा शुरुआत करते हैं। उसके बाद प्रश्नोत्तर के माध्यम से जो चीज़ें छूट जाती है उन्हें हम यहाँ नोट्स से कवर कर लेते हैं। तो चलिए सीधा चलते हैं प्रश्नोत्तर की ही तरफ। तो निश्चिंत रहिए, आपका कोई भी महत्वपूर्ण तथ्य छूटने वाला नहीं है। हाँ, पिछले लेक्चर के जो प्रश्नोत्तर के बाद के महत्वपूर्ण तथ्य नोट्स से बचे रह गए हैं उनके बारे में हम इस लेक्चर के अंत में चर्चा करेंगे। तो आपसे उम्मीद की जाती है कि आप लेक्चर के अंत तक बने रहेंगे। बताइए, पहला प्रश्न, पहले प्रश्न पर चलने से पहले जो है कुछ सूचनाएँ हैं। देखिए, जो मित्र नए हैं वह हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और साथ ही साथ लाइक के बटन को दबा देंगे। और सूचना उनके लिए यह थी कि जो लोग भी नए जुड़ रहे हैं वे लगातार प्लेलिस्ट में जाए। देखिए, नए वीडियो आपको देखने के लिए नए लेक्चर्स आपको अटेंड करना जरूरी है, लेकिन पिछले जो लेक्चर्स आपके छूटे हुए हैं उन्हें भी कंप्लीट करना उतना ही महत्वपूर्ण है। तो आप करिएगा क्या कि यह लेक्चर तो कंप्लीट कीजिए, लेकिन थोड़ा-थोड़ा समय निकाल करके आप प्ले चैनल की प्लेलिस्ट में जा करके उन लेक्चर्स को भी धीरे-धीरे करके कवर कीजिए और जितना जल्दी हो सके कंप्लीट कीजिए सारे लेक्चर्स को, क्योंकि सब के सब लेक्चर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए बात करते हैं पहले प्रश्न की। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है कि रॉबर्ट क्लाइव बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल थे और कथन दो है कि विलियम बेंटिक भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। आपको बताना है कि उपर्युक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है। ऑप्शन है ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों और डी न तो एक और न ही दो। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, केवल और केवल दो कथन सही है, यानी कि विलियम बेंटिक भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे, इनकी नियुक्ति 1833 में हुई थी। वहीं रॉबर्ट क्लाइव जो है वह बंगाल का नहीं, वह जो है बंगाल का गवर्नर जनरल नहीं, वह बंगाल का गवर्नर नियुक्त हुआ था सत्रह सौ अट्ठावन और 60 में एक अवधि के लिए, और दूसरा कार्यकाल था इसका सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ सड़सठ की अवधि के लिए। नेक्स्ट की वारेन हेस्टिंग जो है वह बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल नियुक्त हुआ था और इसकी नियुक्ति हुई थी सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। ऑप्शन ए है Robert Clive, B Warren Hastings, C Lord Mayo या डी लॉर्ड डलहौजी। चलिए सही आंसर है इसका option number D Lord Dalhousie. देखिए यहाँ पर आपको भले बताया गया कि 1833 में लॉर्ड विलियम बेंटिक भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बने और इस हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पर कोई भी विकल्प सही नहीं है, लेकिन चूँकि हमको परीक्षाओं में प्रश्नों को करना ही रहता है तो हमको चुनना भी दिए गए विकल्पों में से ही रहता है। ऐसा आपको ऊपर ऊपर ही जो परीक्षा के संबंध में यहाँ पे नोटिस लिखी रहती है ना, सावधानियाँ की लिखी रहती हैं या इंस्ट्रक्शन जो दिए रहते हैं उनमें लिखा रहता है कि आपको दिए गए विकल्पों में से ही चुनना है। तो दिए गए विकल्पों में से ही आपको सही आंसर को चुनना होता है। तो वहाँ पर हम यह नहीं कह सकते कि यह विकल्प गलत है, वह विकल्प गलत है। वहाँ पर आपको सही और बेस्ट आंसर को चुनना होता है और इस प्रश्न के संदर्भ में सबसे बेस्ट आंसर है लॉर्ड डलहौजी। ठीक है, डलहौजी के पहले के अगर कुछ लोगों के बारे में बात की जाए तो डलहौजी के पहले के अगर यहाँ पर चार्ल्स मेटकाफ, ऑकलैंड, एलनबरो आदि का नाम रहता तो आप उनके साथ जाते, डलहौजी के बाद बाद में आते, ठीक है। इस क्रम में चलिए देखिए, वारेन हेस्टिंग के, विलियम बेंटिक के बाद जो आए उनका नाम उनका नाम लिखना है, उसके बाद जो आए उनका नाम, उसके बाद जो आए उनका नाम, उसके बाद जो आए उनका नाम, उसके बाद जो आए उनका नाम। इस क्रम में आपको भारत के गवर्नर जनरल के नामों को अपने उत्तर में हमेशा टिक करना रहता है। अगर इन सब के नाम ऊपर से डिलीट होते जाएं प्रश्नों में, विकल्पों में, जैसे इसका नाम नहीं है, इनका नाम नहीं है, मान लीजिए कि चार्ल्स मेटकाफ थे विलियम बेंटिक के बाद, ठीक है, तो विलियम बेंटिक तो यहाँ पे थे ही, विलियम बेंटिक के बाद चार्ल्स मेटकाफ का नाम भी नहीं दिया, नीचे दे दिया आपको ऑकलैंड का नाम, तो आप और फिर यहाँ दे दिया डलहौजी, तो आपको ऑकलैंड के साथ जाना है क्योंकि इनका कार्यकाल भारत के प्रथम गवर्नर जनरल के रूप में डलहौजी से पहले का था, ठीक है। तो समझ गए होंगे मेरे ख्याल से आप आंसर को चुनने का सही तरीका। चलिए बात करते हैं अब अगले प्रश्न की। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है। पहला है ए, जन प्रशासन की नींव वारेन हेस्टिंग द्वारा मजबूती से रखी गई जिस पर ऊपरी संरचना कॉर्नवालिस ने की। कथन बी है कि ईस्ट इंडिया कंपनी की असैनिक और सैनिक सुधार करने का श्रेय क्लाइव को था। कथन सी है कि लॉर्ड विलियम बेंटिक सबसे बड़े ब्रिटिश शासकों में से एक था क्योंकि उसने भारत में ब्रिटिश साम्राज्य को संग्रहित किया। और कथन डी है कि लॉर्ड डलहौजी ने द्वितीय के सिद्धांत के आधार पर ब्रिटिश साम्राज्य में समृद्ध क्षेत्र जोड़े। चलिए इसमें गलत कथन है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आइए थोड़ा सा इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए लॉर्ड विलियम बेंटिक जो थे वे उनका कार्यकाल 1828 से 1835 वर्ष 35 तक था, यानी कि लगभग सात वर्षों तक इनका कार्यकाल रहा। इनके द्वारा जो है पुरानी निरंतर युद्धों और विलय की नीति का त्याग कर दिया गया था और भारत के इतिहास में बेंटिक का नाम जो है वह सामाजिक एवं प्रशासनिक सुधारों के कारण स्मरण किया जाता है, ठीक है। इन्हीं के द्वारा ठग प्रथा का अंत करवाया गया था, इन्हीं के कार्यकाल में, इन्हीं के कार्य में सती प्रथा का अंत हुआ था आदि चीज़ें, यानी कि आदि सामाजिक एवं प्रशासनिक सुधार इन्हीं के कारण में हुआ था। चलिए कुछ अन्य विकल्पों के बारे में, यानी कि बाकी के तीनों विकल्पों के बारे में थोड़ा-थोड़ा जान लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं जन प्रशासन के नींव की, यानी कि पहले कथन के बारे में। तो देखिए जन प्रशासन की नींव वारेन हेस्टिंग द्वारा तैयार की गई थी, लेकिन उस पर ऊपरी संरचना बनाने का कार्य जो है कॉर्नवालिस ने किया। देखिए कॉर्नवालिस के समय में न्यायिक सुधारों, फौजदारी कानूनी में सुधार, पुलिस सुधार, कर संबंधी सुधार तथा व्यापारिक सुधारों व्यापारिक सुधार हुए थे, ठीक है। नेक्स्ट क्लाइव के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए क्लाइव द्वारा जो है सैनिक और असैनिक दोनों ही सुधार किए गए थे ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर। यह बंगाल का प्रथम गवर्नर था, ठीक है। असैनिक सुधारों के अंतर्गत इसने जो है कंपनी के अधिकारियों का उपहार लेना बंद करवा दिया, उनका निजी व्यापार बंद करवा दिया, उनके लिए आंतरिक कर देना अनिवार्य बना दिया तथा सैनिक सुधारों के अंतर्गत क्लाइव ने दोहरा भत्ता बंद करवा दिया था। और सत्रह में इस, इस एक यह भत्ता जो है यानी कि दोहरा भत्ता केवल उन सैनिकों को ही मिलता था जो बंगाल और बिहार की सीमा के बाहर कार्य करते थे, ठीक है। चलिए लास्ट में बात कर लेते हैं हम लॉर्ड डलहौजी के द्वितीय के सिद्धांत की। देखिए, द्वितीय के सिद्धांत को आप व्यपगत का सिद्धांत भी कह सकते हैं। डलहौजी का कार्यकाल था 1848 से लेकर के 1856 तक, ठीक है। तो द्वितीय का सिद्धांत या फिर व्यपगत का सिद्धांत दोनों एक ही बात है। तो देखिए, व्यपगत के सिद्धांत के अंतर्गत डलहौजी द्वारा 1848 में सतारा को, अठारह सौ उनचास में जैतपुर और संभलपुर को, 1850 में बघाट को, अठारह सौ बावन में उदयपुर को, अठारह सौ तिरपन में झांसी, अठारह सौ चौवन में नागपुर का विलय कर लिया गया। और साथ ही साथ अठारह सौ छप्पन में डलहौजी ने जो है अवध का विलय कुप्रशासन के बहाने कर लिया था, ठीक है। तो याद रहेंगे सारी चीज़ें, याद रखना पड़ेगा। यह क्रम आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, कई बार आप यहाँ पर भी प्रश्नों को देखेंगे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना के समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? ऑप्शन है A Lord Cornwallis, B Lord Warren Hasting, C Lord Wellesley या डी लॉर्ड बेंटिक। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। देखिए, कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना सत्रह सौ चौरासी में हुई थी। एग्जैक्ट डेट देख लेते हैं एक बार। देखिए, कलकत्ता में जो है एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना 15 जनवरी सत्रह सौ चौरासी को हुई थी और उस समय गवर्नर जनरल था बंगाल का वारेन हेस्टिंग। वारेन हेस्टिंग का कार्यकाल सत्रह सौ चौहत्तर से लेकर के सत्रह सौ पचासी ईस्वी तक था। आगे बताइए, यहाँ पूछा जा रहा है कि सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति संबंधित है ए वारेन हेस्टिंग से, बी लॉर्ड डलहौजी से, सी हेनरी लॉरेंस से या डी लॉर्ड हेस्टिंग से। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, सुरक्षा प्रकोष्ठ या घेरे की नीति जो है यह वारेन हेस्टिंग और वेलेजली से संबंध रखती है, ठीक है। यहाँ पर वारेन हेस्टिंग है, हम वारेन हेस्टिंग के साथ जाएंगे। देखिए वारेन हेस्टिंग ने किया क्या, तो वारेन हेस्टिंग द्वारा जो है मैसूर और मराठों के साथ युद्ध किया गया। मैसूर और मराठों के साथ युद्ध इसलिए किया गया ताकि वह भारत में अन्य रियासतों के साथ बराबरी की पदवी की भावना प्राप्त कर सके, ठीक है। पहले जो है कंपनी को उस बराबरी की दृष्टि से नहीं देखा, उस दृष्टि से नहीं देखा जाता था जिस, जिस दृष्टि से मैसूर और मराठा राज्यों को देखा जाता था। तो वारेन हेस्टिंग द्वारा इसी बराबरी की पदवी को प्राप्त करने की भावना से इन रियासतों के विरुद्ध युद्ध किया गया। तो अब जब इसने युद्ध किया तो इसके लिए अपनी सुरक्षा भी आवश्यक थी। तो इसके द्वारा किया क्या गया, जैसे मान लीजिए कि यह ईस्ट इंडिया कंपनी का क्षेत्र है, इसके बगल में यह कुछ छोटे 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 राज्य हैं। तो इसके द्वारा किया क्या गया कि इन राज्यों द्वारा इन राज्यों से समझौता कर लिया गया, ठीक है। मान लीजिए कि यह एक ऐसे ऐसे छोटे छोटे राज्यों की कुछ श्रृंखलाएं बनी हुई हैं। तो इन्हें इन्होंने किया क्या कि इन सभी राज्यों से समझौता कर लिया और कहा कि आप हमें धन दीजिए, बदले में हम आपकी सीमाओं की सुरक्षा करेंगे। और इन्होंने इन्हें धन दिया और इन्होंने धन के बदले अपने सैनिक यहाँ नियुक्त कर दिए। यही थी सुरक्षा या घेरे की नीति। यही काम वेलेजली द्वारा किया गया और यही काम वारेन हेस्टिंग द्वारा भी किया गया। हालांकि वेलेजली ने इसका प्रयोग व्यापक रूप से किया था और सीमाओं के विस्तार हेतु किया था, ठीक है। चलिए शुरुआत कर आगे देखते हैं।
यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कि रिंग फेंस नीति का संबंध इनमें से किससे है। ऑप्शन है A Henry Lawrence, B Dalhousie, C Warren Hasting या डी रॉबर्ट लॉर्ड क्लाइव। देखिए यह रिंग बना था ना यहाँ पे, अब समझिए यह मान लीजिए कंपनी का क्षेत्र है, इसके चारों तरफ यह रिंग बन गया ना, बफर जोन भी इसे बोलते थे, रिंग भी बोलते थे, घेरे की नीति भी बोलते थे, सुरक्षा प्रकोष्ठ भी बोलते थे। चारों तरफ से आपकी सुरक्षा हो रही है ना। चलिए सही आंसर है इसका option number C Warren Hasting. यहाँ पर एक अन्य चीज़ देखिए, देखिए कंपनी ने अवध की रक्षा व्यवस्था कार्य इस शर्त पर संभाला कि अवध का नवाब उस व्यय को उस, उस व्यय का बोझ उठाए और इस प्रकार अवध की रक्षा ही बंगाल की रक्षा थी अफगानों के खिलाफ। ठीक है, उस समय कंपनी के लिए अफगान और मराठे ही सबसे बड़े खतरा थे, तो अफगानों के खिलाफ रक्षा के लिए कंपनी द्वारा जो है अवध के नवाब से सबसे पहले सुरक्षा की नीति या रिंग ऑफ फेंस की नीति के तहत संबंध स्थापित किए गए थे। ठीक है, चलिए, हाँ प्रश्न में अगर आपको ये आ जाए कि वेलेजली द्वारा किसको मजबूर किए, वेलेजली द्वारा जो है रिंग ऑफ फेंस की नीति के तहत किसको सबसे पहले अपने क्षेत्र में लाया गया था, तो आपको वहाँ पर अन्य उत्तर को चुनना होगा। लेकिन अगर ब्रॉड रूप में पूछा जाएगा तो आपको जो है अवध के साथ जाना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसने बंगाल में द्वैध शासन प्रणाली को समाप्त किया। ऑप्शन है A Robert Clive, B Lord Cornwallis, C Warren Hasting या डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। चलिए सही आंसर है इसका option number C Warren Hasting के कार्यकाल में जो है बंगाल में द्वैध शासन प्रणाली को समाप्त कर दिया गया था और साथ ही साथ कंपनी द्वारा जो है दीवानी का कार्य स्वयं संभाला जाने लगा। देखिए जान लेते हैं कुछ चीज़ें इसके बारे में। तो इस प्रणाली की शुरुआत यानी कि द्वैध शासन प्रणाली की शुरुआत सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में बंगाल के गवर्नर क्लाइव द्वारा की गई थी और अंत हुआ था वारेन हेस्टिंग के कार्यकाल में। देखिए हुआ क्या था, वारेन हेस्टिंग के कार्यकाल में सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने दोहरी शासन की प्रणाली को समाप्त करने का निर्णय लिया और आदेश दिया कि अब कलकत्ता परिषद एवं उसके प्रधान जो है स्वयं दीवान बने और बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा के प्रबंधन को अपने हाथों में ले ले। वारेन हेस्टिंग ने दोनों उपदीवानों यानी कि बंगाल के उपदीवान मोहम्मद रजा खां और बिहार के उपदीवान राजा सिताब राय को पदच्युत कर दिया और स्वयं बंगाल का गवर्नर जनरल बन गया। इसी प्रकार से वह जो है बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल बनता है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, तो यहाँ पूछा जा रहा है कि किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया। ऑप्शन ए है Warren Hasting, B Lord Clive, C Lord Cornwallis या डी लॉर्ड वेलेजली। चलिए सही आंसर है इसका option number A Warren Hasting. ठीक है, वारेन हेस्टिंग पर महाभियोग का मुकदमा भी चलाया गया था सत्रह सौ अट्ठासी से सत्रह सौ तक यह मुकदमा चला, लेकिन बाद में ब्रिटिश संसद ने उसकी सेवाओं को देखते हुए उसे सभी दोषों से मुक्त कर दिया और यह भी कहा कि वारेन हेस्टिंग ने यह सब कुछ साम्राज्य के हित के लिए किया था, न कि अपने लिए। देखिए, एक इतिहासकार हैं वी ए स्मिथ, इन्होंने ये कहते हैं इस महाभियोग के बारे में और वारेन हेस्टिंग के बारे में कि वारेन हेस्टिंग थो, वारेन हेस्टिंग के थोड़े से दोष, जहाँ तक वे वास्तव में दोष थे, उस राजनीतिज्ञ के दोस्त थे, दोष थे जिस पर सहसा ही संकट आ पड़ा हो और जिस पर इतना कठिन उलझने आ पड़ी हो कि कभी-कभी मानवीय समझ में भूल चूक हो जानी आवश्यक थी। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस पर ब्रिटिश संसद में महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था। ऑप्शन ए है sir John Shore, B Lord Clive, C Warren Hastings या डी जनरल डायर। चलिए अभी अभी हमारी बात हुई वारेन हेस्टिंग पर 1788 से लेकर के 1795 तक महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था ब्रिटिश संसद में, हालांकि इसे बाद में जो है मुक्त कर दिया गया था। नेक्स्ट बताइए कि भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना किसने की। ऑप्शन ए है Lord Mayo, B Lord Cornwallis, C Lord Attlee या डी लॉर्ड कर्जन। चलिए सही आंसर है इसका option number B Lord Cornwallis ने भारत में न्यायिक संगठन की नींव रखी थी। इसने जो है सत्रह में, आपको बता दूं कि सत्रह में कॉर्नवालिस द्वारा एक कॉर्नवालिस संहिता बनाई गई जिसमें शक्तियों के पृथक्करण का सिद्धांत था और इस सिद्धांत के तहत इसके द्वारा कर और न्याय प्रणाली को, न्याय प्रशासन को पृथक कर दिया गया था। ठीक है, इसके द्वारा दीवानी और फौजदारी न्यायालयों का श्रेणीबद्ध संगठन भी किया गया और न्याय प्रदान करने की एक नई व्यवस्था की शुरुआत की गई। ठीक है, दीवानी और फौजदारी न्यायालय को श्रेणीबद्ध संगठन के जरिए न्याय प्रदान करने की एक नई व्यवस्था की नींव अंग्रेजों ने ही रखी थी। ठीक है, इस व्यवस्था का आरंभ वारेन हेस्टिंग ने किया था, मगर कॉर्नवालिस ने इसे और सुदृढ़ बनाया और सत्रह ईस्वी की कॉर्नवालिस संहिता द्वारा शक्तियों का पृथक्करण सिद्धांत दिया, जिसके आधार पर कर और न्याय प्रशासन को पृथक कर दिया गया। नेक्स्ट बताइए, तो यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने भारत की प्रसंविदाबद्ध सिविल सेवा को covenanted civil service of India का सृजन किया, जो कालांतर में भारतीय सिविल सेवा के नाम से जानी गई। A Warren Hastings, B Wellesley, C Cornwallis या डी विलियम बेंटिक। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी कॉर्नवालिस के द्वारा जो है यहाँ पर जो न्याय प्रशासन और कर प्रशासन को पृथक किया गया था, उसी के कारण जो है बाद में बाद में आगे चल करके भारतीय सिविल सेवा का निर्माण हुआ। देखिए भारत में प्रसंविदाबद्ध सिविल सेवा या लोक सेवाओं का सृजन कॉर्नवालिस द्वारा किया गया। बंगाल का गवर्नर जनरल बनने के बाद कॉर्नवालिस ने प्रशासन को पुनर्गठित किया, राजस्व बोर्डों को भंग कर इसके नए नियम बनाए तथा कंपनी के अधिकारियों के व्यक्तिगत व्यापार के संबंध में भी नए नियम बनाए। उसने कॉर्नवालिस कोड या कॉर्नवालिस संहिता के माध्यम से दीवानी और न्यायिक क्षेत्रों में स्पष्ट विभाजन किया, जिसने आगे चलकर भारतीय सिविल सेवा का रूप ले लिया।
नेक्स्ट बताइए कि भारतीय लोक सेवा का प्रवर्तन किया गया था ए बेंटिक के शासनकाल में, बी कार्नवालिस के शासनकाल में, सी कर्जन के शासनकाल में या डी डलहौजी के शासनकाल में। चलिए सही आंसर है, अभी अभी हम सबने ऊपर देखा कार्नवालिस के शासनकाल में भारतीय लोक सेवा का प्रवर्तन किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, तो यहाँ पूछा जा रहा है कि लॉर्ड कार्नवालिस की कब्र कहाँ स्थित है। ऑप्शन ए है Ghazipur, B Ballia, C Varanasi, D Gorakhpur. चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए गाजीपुर में लॉर्ड कार्नवालिस की कब्र है। देखिए इसका दो कार्यकाल था, एक तो 1786 से लेकर के सत्रह सौ तिरानवे तक और दूसरा 30 जुलाई 1805 से लेकर के 5 अक्टूबर 1805 तक। यह बंगाल का गवर्नर जनरल रहा और इसी दौरान इसने जो है भारत में इस्तिमरारी अथवा स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था को लागू किया, न्यायिक संहिता बनाई एक, कार्नवालिस कोड है कि नहीं। भारतीय लोक सेवा के प्रवर्तक के रूप में भी इसको जाना जाता है। इसकी मृत्यु 5 अक्टूबर 1805 को गाजीपुर उत्तर प्रदेश में हो गई थी और यहीं पर इसकी कब्र भी स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, तो यहाँ पूछा जा रहा है कि लॉर्ड वेलेजली, वेलेजली द्वारा लागू की गई सहायक संधि व्यवस्था के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन लागू नहीं होता। ऑप्शन ए है दूसरों के खर्च पर एक बड़ी सेना बनाए रखना। ऑप्शन बी भारत को नेपोलियन के खतरे में भारत को नेपोलियन के खतरे से सुरक्षित रखना। सी कंपनी के लिए एक नियत आय का प्रबंध करना या डी भारतीय रियासतों के ऊपर ब्रिटिश सर्वोच्चता स्थापित करना। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, यह लागू नहीं होता है, कंपनी के लिए एक नियत आय का प्रबंध करना। बाकी अन्य तीनों कथन ही सही है। देखिए वेलेजली जो है ऐसे समय में भारत आया था जब लगभग संपूर्ण यूरोप फ्रांस की शक्ति के आगे छिन्न भिन्न हो चुका था और नेपोलियन लगातार जीतता जा रहा था सब कुछ। उस दौरान जो है नेपो वेलेजली द्वारा जो है भारत में सहायक संधि प्रणाली का प्रयोग किया गया था। वही सहायक संधि प्रणाली सुरक्षा घेरे की नीति या सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति। यहाँ ब्रिटिश राज्य हो गया, बाकी सभी राज्यों से इसने समझौता कर लिया और कहा कि हम आपकी सुरक्षा करेंगे और बदले में आप हमारी सेना रखिए और इस सेना का खर्च आपको ही देना होगा। ठीक है, हालांकि सेना जो है वह कंपनी के आदेशों को मानेगी न कि आपके। चलिए इसकी इसी नीति के कारण जो है भारत में नेपोलियन का भय टल गया था। ठीक है, सहायक संधि की शर्तों में एक शर्त यह भी थी कि संधि की स्वीकार करने वाली रियासत कंपनी की एक सेना रखेगी जिसका सारा खर्च राज्य को देना होगा। इस सेना को चलाने का अधिकार केवल कंपनी को होगा। सहायक संधि को स्वीकार करने वाला राज्य किसी भी यूरोपीय या अंग्रेजों के दुश्मनों की सहायता नहीं करेगा और उनके किसी भी व्यक्ति को नौकरी नहीं देगा। देखिए कितनी कठिन कठिन शर्तें हैं।
नेक्स्ट बताइए, लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार था। ए पेशवा बाजीराव द्वितीय, बी रघुजी भोसले, सी दौलतराव सिंधिया, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। निश्चिंत रहिए, जब मध्यकाल के बारे में बात होगी तो इन सब के बारे में भी बड़े आराम से और बड़े अच्छे से चर्चा होगी। चलिए, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, पेशवा बाजीराव द्वितीय जो है यह वेलेजली की सहायक संधि स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार था। इसके द्वारा जो है वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार किया गया था 31 दिसंबर 1802 को, ठीक है। इसी को बसीन की संधि भी बोलते हैं। बसीन की संधि अंग्रेजों और बालाजी द्वितीय के मध्य हुई थी, ठीक है। पेशवा बालाजी, पेशवा बाजीराव द्वितीय के मध्य हुई थी। देखिए हुआ क्या था, तो दौलतराव सिंधिया और जसवंत होलकर दोनों पूना में अपने को सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शित करना चाहते थे। बाजीराव द्वितीय वह सिंधिया का साथ दे रहा था। बाजीराव द्वितीय द्वारा जो है 1801 में जसवंत के भाई की हत्या करवा दी गई। इसके परिणाम स्वरूप जसवंत क्रोधित होता है और उसने जो है उसके द्वारा जो है पूना पर आक्रमण कर दिया जाता है। आक्रमण के फलस्वरूप जो है पेशवा और सिंधिया की संयुक्त सेना परास्त हो जाती है और बाजीराव द्वितीय भागकर बसीन चला जाता है। आगे की कहानी आपको बता दी गई। नेक्स्ट बताइए कि 1802 की बसीन की संधि पर हस्ताक्षर किसके मध्य हुए थे? तो सही आंसर चलते हैं सीधा, अंग्रेजों और बाजीराव द्वितीय के मध्य हुए थे 1802 की बसीन की संधि पर हस्ताक्षर। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, तो यहाँ पूछा जा रहा है कि सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला शासक था ए अवध का नवाब, बी हैदराबाद का निजाम, सी पेशवा बाजीराव द्वितीय या डी ट्रावनकोर का राजा। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, अवध का नवाब सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला शासक था। हाँ, यदि प्रश्न पूछा जाए कि वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला प्रथम राज्य कौन था, तो आपको आंसर हैदराबाद के निजाम को देना है। अभी इसके बारे में बात होगी लगभग सत्रह सौ अट्ठानवे के आसपास और 1800 में हैदराबाद द्वारा जो है वेलेजली की संधि को स्वीकार किया गया था। वहीं देखिए वारेन हेस्टिंग के समय में 1765 में अवध से सहायक संधि की गई थी, ठीक है, जब कंपनी ने निश्चित धन के बदले उसकी सीमाओं की रक्षा का वचन दिया और अवध ने एक रेजिमेंट, एक अंग्रेजी रेजिमेंट को लखनऊ रवा रखना स्वीकार किया था, ठीक है। और वह डूप्ले था, वह do, Dupleix जो है वह प्रथम यूरोपीय था जिसने अपनी सेना किराए पर भारतीय राजाओं को दी थी, न कि अंग्रेज। अंग्रेजों द्वारा जो है डुप्ले की इस नीति का पालन किया गया था। इस संदर्भ में आपको जो है यूरोपीय कंपनियों के आगमन वाले चैप्टर में बहुत अच्छे से और डिटेल से बताया गया है। अगर आपको अटेंड किया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं किया है तो वहाँ जाकर उसको अटेंड कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यहाँ पूछा जा रहा है कि सहायक संधि को किसके काल में क्रियान्वित किया गया? A Lord Cornwallis, B Lord Wellesley, C Sir John Shore या डी लॉर्ड ऑकलैंड। चलिए सही आंसर है इसका, थोड़ा पानी पीना पड़ता है भाई, आप लाइक नहीं करते हैं तो कम से कम जल तो पीने दीजिए। सही आंसर है इसका option number B, Lord Wellesley द्वारा जो है सहायक संधि की प्रणाली को क्रियान्वित किया गया था। नेक्स्ट देखिए, तो यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्न में से एक सहायक संधि स्वीकार नहीं की थी। ए हैदराबाद के निजाम ने, बी इंदौर के होलकर राज्य ने, सी जोधपुर के राजपूत राज्य ने या डी मैसूर के शासक ने। चलिए सही आंसर है इसका option number D B, Indore के होलकर राज्य ने कभी भी सहायक संधि को स्वीकार नहीं किया था। आइए इसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, वेलेजली की सहायक संधि को हैदराबाद ने सत्रह सौ अट्ठानवे और अठारह सौ ईस्वी में स्वीकार कर लिया। मैसूर द्वारा जो है सत्रह सौ निन्यानवे में स्वीकार की गया, तंजोर सत्रह सौ निन्यानवे, मैसूर सत्रह सौ निन्यानवे, अवध द्वारा अठारह सौ एक, पेशवा बाजीराव द्वारा अठारह सौ दो, बरार के भोसले अठारह सौ तीन, सिंधिया अठारह सौ चार, जोधपुर, जयपुर, मच्छेरी, बूंदी और भरतपुर, यह सभी वे राज्य हैं जिनके द्वारा क्रमशः वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार कर लिया गया था। लेकिन इंदौर के होलकर ने कभी भी सहायक संधि को स्वीकार नहीं किया था। वेलेजली का कार्यकाल सत्रह सौ अट्ठानवे से लेकर के अठारह सौ पाँच ईस्वी तक था। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि सहायक संधि व्यवस्था को स्वीकार करने वाला प्रथम भारतीय देशी शासक कौन थे? ए ग्वालियर के सिंधिया, बी हैदराबाद के निजाम, सी पंजाब के दलीप सिंह, डी बड़ौदा के गायकवाड़ या डी ई नागपुर के भोसले। चलिए यहाँ देखिए, सत्रह सौ अट्ठानवे और अठारह सौ में हैदराबाद के निजाम द्वारा जो है सहायक संधि को स्वीकार किया गया था, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। फिर से क्रम जान लीजिए, मैसूर द्वारा सत्रह सौ निन्यानवे, तंजौर द्वारा सत्रह सौ निन्यानवे में, अवध अठारह सौ एक, पेशवा अठारह सौ दो, बसीन की संधि, बरार के भोसले अठारह सौ तीन, सिंधिया अठारह सौ चार, जोधपुर, जयपुर, मच्छेरी, बूंदी और भरतपुर। नेक्स्ट बताइए, तो यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित पर विचार कीजिए जिन्होंने लॉर्ड वेलेजली के साथ सहायक संधि की थी और उनके द्वारा किए गए संधियों का सही कालानुक्रम नीचे दिए हुए कूट से पता कीजिए। पहला है हैदराबाद, दूसरा मैसूर, तीसरा अवध, चौथा सिंधिया। ऑप्शन है एक दो तीन चार, बी एक तीन चार दो, सी चार तीन दो एक या डी तीन दो एक चार। चलिए सही आंसर है इसका हैदराबाद सत्रह सौ अट्ठानवे और अठारह सौ, वहीं मैसूर सत्रह सौ निन्यानवे, अवध अठारह सौ एक, सिंधिया बताइए अभी बात हुई है हमारी आपकी सिंधिया अठारह सौ चार। ठीक है, तो क्रम क्या होगा एक दो तीन चार, यानी कि सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट देखिए, तो यहाँ पूछा जा रहा है कि भारतीय राज्यों पर अंग्रेजी प्रभुत्व स्थापित करने के लिए किसने प्रशासन में सहायक संधि प्रणाली का सूत्रपात किया? A Warren Hasting, B Lord Wellesley, C Lord Cornwallis या डी लॉर्ड डलहौजी।
चलिए, सही आंसर है इसका option number B, Lord Wellesley. ठीक है, अंग्रेजी प्रभुत्व स्थापित करने के लिए भारतीय राज्यों पर लॉर्ड वेलेजली द्वारा सहायक संधि शुरू की गई थी, जबकि वारेन हेस्टिंग ने जो बात सहायक संधि की बात की थी अवश्य वह किया था कंपनी की रक्षा के लिए। ठीक है, कंपनी की रक्षा के लिए इसने अवध के साथ सहायक संधि की थी। लेकिन बाद में वेलेजली ने बता जो आधार बनाया सहायक संधि का वह था अंग्रेजी श्रेष्ठ अंग्रेजी सत्ता की श्रेष्ठता और प्रभुसत्ता स्थापित करना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न बताइए। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि ईस्ट इंडिया कंपनी का राजपूत राज्यों से सहायक संधि करने का मुख्य उद्देश्य क्या था? ए, शत्रुओं के विरुद्ध सैनिक सहायता प्राप्त करना, बी, मराठा पिंडारी आक्रमण से इन राज्यों की सुरक्षा, सी, खिराज के रूप में धन प्राप्त करना, या डी, अंग्रेजों की प्रभुसत्ता स्थापित करना। चलिए अभी भी बात हुई, इनका सहायक संधि स्थापित करने का एकमात्र उद्देश्य था अंग्रेजों की प्रभुसत्ता को स्थापित करना और साथ ही साथ अंग्रेजी सत्ता की श्रेष्ठता को भी बनाए रखना। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित युगों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। ऑप्शन है ए, बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ। इस सुमेलित करवाने वाले को तो आप ही पढ़ते हैं ना, तो पढ़िए, मैं थोड़ा सा रिलैक्स होता हूँ। चलिए, अब तक आपने वीडियो पास करके अपना आंसर टिक कर लिया होगा। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, सहायक संधि अठारह नहीं। ठीक, सहायक संधि अठारह नहीं था। बाकी अन्य कथन सही सुमेलित है। बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार समाप्त होता है 1833 में और ब्रिटिश नागरिकों एवं कंपनियों के ब्रिटिश नागरिकों एवं कंपनियों के लिए भारत का व्यापार खोला जाता है 1813 में। ठीक है, 1813 में व्यापार खोलने के बाद भी चाय और चीन के चीन चीनी का व्यापार अभी भी ईस्ट इंडिया कंपनी के एकाधिकार में था, जिसे 1833 में पूर, पूरी तरीके से समाप्त कर दिया गया था। ठीक है, देखिए सहायक संधि के बारे में हमारी बात हुई। हैदराबाद जो है वह प्रथम राज्य था जिसके द्वारा सहायक संधि को स्वीकार किया गया था और उसका समय था सत्रह सौ अट्ठानवे। सॉरी, आपको यह भी पता है कि वेलेजली जो है वह सत्रह सौ अट्ठानवे से 1805 तक भारत का गवर्नर जनरल रहता है, तो इसी दौरान जो है उसके द्वारा सहायक संधि प्रणाली का प्रयोग किया गया था। ठीक है, चलिए बाकी अन्य सब के बारे में काफ़ी बात हुई है और इन दोनों के बारे में अभी आगे बात होगी बहुत अच्छे से। नेक्स्ट बताइए कि उस समय जब नेपोलियन की शक्ति के सामने यूरोप में साम्राज्य धराशायी हो रहे थे, नीचे लिखे गवर्नर जनरलों में से किस एक ने भारत में ब्रिटिश पताका फहराए रखी? ऑप्शन है A Lord Dalhousie, B Lord Cornwallis, C Lord Wellesley या डी लॉर्ड हेस्टिंग। चलिए सही आंसर है इसका option number C Lord Wellesley. इस संदर्भ में आपको बताया जा चुका है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए।
तो यहाँ पूछा जा रहा है कि आंग्ल नेपाल युद्ध जिसके शासनकाल में हुआ था वह है A Lord Cornwallis, B Lord Hastings, C Lord Wellesley या डी वारेन हेस्टिंग। चलिए सही आंसर है इसका option number B Lord Hasting के कार्यकाल में जो है 1814 से 16 के बीच आंग्ल नेपाल युद्ध हुआ था और परिणामतः एक सुगौली की संधि होती है 1815 में। सुगौली की संधि जो है यह 2 दिसंबर 1815 को लिखी गई और इसका अनुमोदन 4 मार्च 1816 को किया गया था। थोड़ा सा इसके बारे में जानते रहिए क्योंकि बहुत ही आवश्यक है। नेपाल के साथ जो है यह आजकल करंट का मुद्दा भी बना हुआ है सुगौली की संधि। ठीक है, गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग का कार्यकाल कब से कब तक था? तो इसका कार्यकाल 1823 से लेकर के अठारह, अठारह सौ तेरह से लेकर के 1823 तक था। नेक्स्ट बताइए कि सुगौली की संधि हुई थी, ऑप्शन है डी सही। ठीक है, सीधा आंसर पे चलते हैं 1815। थोड़ा थोड़ा समय भी बचाने का प्रयास करिए हर जगह से। चलिए यहाँ सुमिलित करवाने वाला प्रश्न है, तो इस प्रश्न को आप स्वयं सुमिलित करवाने करवाते हैं। आपको बताना है इनमें से कि कौन सा सही सुमिलित नहीं है। चलिए सही आंसर है इसका option number D Lord Cornwallis तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध होता है लॉर्ड हेस्टिंग के कार्यकाल में 1817 और 18 ईस्वी में। ठीक है, और इसी मराठा युद्ध और इसी युद्ध के बाद जो है मराठा शक्ति पूरी तरीके से समाप्त हो गई, जो रही सही थोड़ी बहुत कसर थी। देखिए चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध यह सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ था। लॉर्ड वेलेजली एवं आंग्ल नेपाल, लॉर्ड वेलेजली एवं, ठीक है, आंग्ल नेपाल युद्ध 1814 से 16 में लॉर्ड हेस्टिंग के समय में हुआ था, जबकि बक्सर का युद्ध सत्रह में हेक्टर मुनरो के नेतृत्व में लड़ा गया था। चतुर्थ आंग्ल मैसूर के युद्ध के समय जो गवर्नर जनरल था वह था लॉर्ड वेलेजली। ठीक है, इसी युद्ध में टीपू सुल्तान मारा गया था। इसके बारे में आपको पिछले लेक्चर में बहुत अच्छे से बताया गया है। नेक्स्ट बताइए कि तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध संबंधित है ए सर जॉन सोरे से, बी लॉर्ड वेलेजली से, सी लॉर्ड हेस्टिंग से या डी लॉर्ड कॉर्नवालिस से। चलिए सही आंसर क्या है? तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध यह जो है लॉर्ड हेस्टिंग से संबंधित है। युद्ध हुआ था 1817 और 18 में। ठीक है, 1814 और 16 में प्रथम आंग्ल नेपाल युद्ध होता है जिसमें नेपाल पराजित होता है और सुगौली की संधि होती है 1815 में। इस संधि का कार्यान्वयन या अनुमोदन होता है 1816 में। यहाँ बताइए कि सर थॉमस मुनरो किन वर्षों में मद्रास के गवर्नर रहे? ए 1820 से 27, बी 1819 से 1826, सी 1822 से 1829, डी 1818 से 1825। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए 1820 से लेकर के 1827 तक सर थॉमस मुनरो जो है वे मद्रास के गवर्नर रहे। इनके द्वारा जो है ना एक भूमि राजस्व की भूमि राजस्व वसूली हेतु व्यवस्था लागू की गई थी, वह थी रैयतवाड़ी व्यवस्था। ठीक है, इस व्यवस्था के जन्मदाता थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड थे और यह व्यवस्था जो है यानी कि रैयतवाड़ी व्यवस्था सर्वप्रथम तमिलनाडु के बारह महल जिलों में बारह महल जिले में लागू की गई थी। इसके पश्चात यह व्यवस्था मद्रास, बम्बई के कुछ हिस्सों, असम तथा कुर्ग जो कि आधुनिक कर्नाटक का एक भाग है, वहाँ पर लागू की गई थी। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि तथाकथित कुप्रशासन के आधार पर किस गवर्नर जनरल ने मैसूर राज्य के प्रशासन को ले लिया था? A Lord Wellesley, B Lord Hasting ने, सी लॉर्ड विलियम बेंटिक ने या डी लॉर्ड हार्डिंग ने। चलिए सही आंसर है इसका option number D, C Lord William Bentinck ने जो है 1831 में मैसूर तथा 1834 में कुर्ग एवं कछार की रियासतों को अपने प्रदेश में मिला लिया था, क्योंकि वहाँ कथित रूप से बहुत अधिक कुप्रशासन एवं अव्यवस्था व्याप्त हो गई थी। चलिए आगे चलते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित बंगाल के गवर्नर जनरलों में से कौन एक तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध से संबद्ध है? A Warren Hasting, B Lord Cornwallis, C Sir John Shore या D Lord William Cavendish Bentinck. चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर बताइए, ऑप्शन नंबर बी, बंगाल के गवर्नर जनरलों में से एक तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध से संबंध रखते हैं लॉर्ड कॉर्नवालिस। इनके नेतृत्व में ही जो है तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध लड़ा गया था और श्रीरंगपट्टनम की संधि का मुख्य सूत्रपात या मुख्य कार्यकर्ता यही थे। ठीक है, देखिए 1790 से बानवे में तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था और यह लॉर्ड कॉर्नवालिस इससे संबंध है। देखिए इस युद्ध में कॉर्नवालिस ने स्वयं सेना की बागडोर संभाली थी। टीपू ने श्रीरंगपट्टनम की शक्ति सत्रह सौ बानवे की सत्रह सौ बानवे में कर ली, जिसके अनुसार टीपू को अपने राज्य का लगभग आधा भाग अंग्रेजों और उनके साथियों निजाम एवं मराठों को देना पड़ा। साथ ही साथ तीन करोड़ रुपए भी युद्ध क्षतिपूर्ति के रूप में देने की बात की गई थी और जब तक यह तीन करोड़ रुपए वह नहीं देता था तब तक उसके दो बेटों को अंग्रेजों के पास ही रहना था। ठीक है, चलिए चलते हैं आगे। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि ठगों के दमन में निम्नलिखित में से कौन संबद्ध था? A general Henry Prendergast, B captain Sleeman, C Alexander Burnes या D captain Robert captain Robert Pemberton. चलिए सही आंसर है इसका option number B captain Sleeman जो है ठगों के दमन से संबंधित था। आइए थोड़ा सा बात करते हैं इसके बारे में। तो देखिए ठगों में हिंदू और मुस्लिम दोनों ही थे, यानी कि दोनों ही धर्म के अनुयायी इसमें शामिल थे, लेकिन इनके द्वारा जो है काली, दुर्गा और भवानी की पूजा की जाती थी। इनकी यह एक मान्यता थी कि ये अपने शिकार यानी यह किसी व्यक्ति का सर कलम करते थे और उसे देवी के चरणों में चढ़ा देते थे और ऐसी इनकी मान्यता थी कि विधि के विधान में यानी कि उनके शिकार की मृत्यु इसी प्रकार से लिखी हुई थी उसके भाग्य में। तो इस प्रकार के इनके कृत्यों के कारण जनता में इनको लेकर के काफ़ी रोष था और इन्होंने और जनता ने जो है इनके दमन के लिए सरकार का काफ़ी समर्थन भी किया। तो इसके बाद क्या होता है कि लॉर्ड विलियम बेंटिक द्वारा कैप्टन स्लीमैन को ठगों के विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए नियुक्त कर दिया जाता है और स्लीमैन ने लगभग 1500 ठगों को बंदी बना लिया और अनेक ठगों को फांसी भी दे दी गई। शेष ठगों को आजीवन निर्वासित कर दिया गया। अंततोगत्वा अठारह के पश्चात संगठित रूप से ठगों का अंत हो जाता है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो यहाँ सेम प्रश्न है, पूछा जा रहा है ठगों का उन्मूलन किसके नेतृत्व में हुआ था, तो सीधे आंसर की तरफ चलते हैं। सही आंसर है option number B captain Sleeman. चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि सती प्रथा पर पाबंदी किसने लगाई। ऑप्शन है A Warren Hasting, B Lord Curzon, C William Bentinck या डी लॉर्ड कैनिंग। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, सती प्रथा पर पाबंदी विलियम बेंटिक के द्वारा लगाई गई थी अठारह सौ उनतीस के नियम 17 के द्वारा। ठीक है, सबसे पहले इसने जो है सिर्फ बंगाल में विधवाओं को जलाना अवैध घोषित कर दिया था, लेकिन बाद में यह कानून बंगाल, बाद में यह कानून जो है 1830 में बम्बई और मद्रास प्रेसिडेंसियों में भी लागू कर दिया गया था। दिसंबर अठारह सौ उनतीस का वह नियम था 17, जिसके द्वारा सती प्रथा को प्रतिबंधित कर दिया गया था। ठीक है, इसमें सहयोग दिया था राजा, राजा राम मोहन राय ने और साथ ही साथ तत्कालीन समाचार पत्रों द्वारा भी इसका समर्थन किया गया था पूरी तरीके से। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि विलियम बेंटिक के द्वारा जो है सती प्रथा किस वर्ष समाप्त की गई। आपके पास ऑप्शन है ए 1825 ईस्वी, बी 1827, सी 1829 और डी 1830। चलिए सही आंसर है दिसंबर अठारह सौ उनतीस के नियम 17 द्वारा विलियम बेंटिक ने सती प्रथा को बंगाल में प्रतिबंधित किया और अंततोगत्वा 1830 में बम्बई और मद्रास प्रेसिडेंसियों में भी सती प्रथा का अंत कर दिया गया। यहाँ बताइए, इनमें इसमें पूछा जा रहा है कि इनमें से किस वर्ष बंगाल से दासों के निर्यात को रोक दिया गया। ऑप्शन है ए सत्रह सौ चौंसठ, बी सत्रह सौ नवासी, सी अठारह सौ अट्ठावन या डी अठारह सौ सड़सठ। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी सत्रह सौ नवासी। सत्रह सौ नवासी में जो है एक घोषणा के माध्यम से बंगाल से दासों का निर्यात प्रतिबंधित कर दिया गया था। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि लॉर्ड डलहौजी द्वारा अवध का अंग्रेजी राज्य में विलय निम्न में से किस रीति से हुआ। ए अपहरण की नीति द्वारा, बी युद्ध द्वारा, सी सहायक संधि द्वारा या डी कुप्रशासन के आधार पर। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी कुप्रशासन के कारण जो है लॉर्ड डलहौजी ने अपनी व्यक्तिगत नीति के कारण अवध का अपने साम्राज्य यानी कि ब्रिटिश साम्राज्य में विलय कर लिया था। इसके द्वारा कुछ और क्रम जान लीजिए तो देखिए सतारा का 1848, जैतपुर एवं संबलपुर अठारह बघात 1850, उदयपुर अठारह सौ बावन, झांसी अठारह सौ तिरपन, नागपुर अठारह सौ चौवन, करौली अठारह सौ पचपन और तेरह फरवरी अठारह सौ छप्पन को अवध के नवाब वाजिद वाजिद अली शाह पर कुप्रशासन का आरोप लगाते हुए लॉर्ड डलहौजी द्वारा अवध का भी अधिग्रहण कर लिया जाता है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो यहाँ पूछा जा रहा है बघात रियासत का ब्रिटिश में विलय कब हुआ? ऑप्शन है ए 1848, बी 1850, सी अठारह सौ बावन या डी अठारह सौ तिरपन। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी 1850 में बगात का विलय हुआ, 1848 में सतारा का, अठारह सौ बावन में झांसी का, अठारह सौ बावन में जो है उदयपुर का विलय होता है और अठारह सौ तिरपन में झांसी का, वहीं बीच में पड़ता है अठारह सौ उनचास, इसमें जैतपुर और संभलपुर का विलय किया गया था। ठीक है, और अंततोगत्वा अठारह सौ चौवन में नागपुर और अठारह सौ पचपन में करौली, करैली और सबसे अंत में अठारह सौ छप्पन में अवध का विलय कर लिया गया था डलहौजी की व्यपगत नीति के तहत। यहाँ बताइए, पूछा जा रहा है अधोलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित है? ऑप्शन है आपके सामने, वीडियो को पॉज करिए और सही आंसर को टिक करिए। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी 1848 पंजाब का विलय गलत है। अरे सही विलय सुमेलित बताना है ना, तो देखिए अठारह सौ छप्पन में अवध का विलय किया गया था, अठारह सौ उन, अठारह सौ उनचास में पंजाब को युद्ध द्वारा जीत करके जो है ब्रिटिश साम्राज्य में विलय किया गया था। वहीं अठारह सौ उनचास में जो है सतारा का विलय किया गया, 1855 में व्यपगत की ही नीति के तहत झांसी का विलय, 1855 नहीं 1855 में तो नाग उसका करौली का विलय किया गया था, अठारह सौ बावन में तिरपन में झांसी का विलय किया गया था। एक सेकंड में थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा हूँ, तो एक सेकंड हल्का सा, चलिए थोड़ा सा माइंड कभी-कभी इधर उधर डाइवर्ट हो जाता है तो उसे आप लोग एडजस्ट किया करिए भाई, है कि नहीं। चलिए तो यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसने विलय की नीति नियोजित एवं क्रियान्वित की? A Wellesley, B Hasting, C Dalhousie या डी क्लाइव। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी क्लाइव द्वारा जो है विलय की नीति को नियोजित एवं क्रियान्वित किया गया। इसको मैं फिर से बताता हूँ। तो देखिए अठारह सौ उनचास में नहीं, 1848 में सतारा का विलय किया गया था, अठारह सौ उनचास में जैतपुर और संभलपुर का विलय किया गया था। पंजाब को अठारह सौ उनचास में युद्ध द्वारा जीत लिया गया था और इसको ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया था। वहीं अठारह सौ छप्पन में अवध का विलय किया गया था, 1855 में करौली का और झांसी का विलय अठारह सौ तिरपन में किया गया था। ठीक है, अब तो ठीक है ना। चलिए यहाँ देखिए, यहाँ पूछा जा रहा है कि ब्रिटिश द्वारा कुप्रशासन का बहाना लेकर निम्नलिखित प्रांतों में से किस एक का शासक हटा दिया हटा दिया गया था? A Awadh, B Jhansi, C Nagpur या डी सतारा।
चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, अवध के नवाब वाजिद अली शाह को कुप्रशासन का आरोप लगा करके डलहौजी द्वारा हटा दिया गया था। रिपोर्ट आधार थी कुप्रशासन का, जेम्स आउट्रम की रिपोर्ट, या इसे हम लोग आउट्रम रिपोर्ट भी बोलते हैं। ठीक है, उस समय ब्रिटिश रेजिडेंट था अवध का जेम्स आउट्रम, और इसी की रिपोर्ट को आधार बनाते हुए डलहौजी द्वारा जो है अवध के नवाब वाजिद अली शाह को कुप्रशासन का आरोप लगाते हुए हटा दिया गया था। ठीक है, वहीं झांसी, नागपुर, सतारा इन सब का विलय जो है उसके द्वारा व्यपगत की नीति के तहत किया गया था। चलिए अगला प्रश्न देखिए। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान निम्नलिखित राजसी राज्यों के विलय क्रम पर विचार कीजिए। ए पहला झांसी, दूसरा संभलपुर, तीसरा सतारा। ऑप्शन ए है एक दो तीन, बी एक तीन दो, सी तीन दो एक या डी तीन एक दो। चलिए सही आंसर है सतारा 1848, जैतपुर और संबलपुर अठारह सौ उनचास और झांसी अठारह सौ तिरपन, यानी कि तीन दो एक। नेक्स्ट देखिए, तो यहाँ पूछा जा रहा है कि डलहौजी की विलय नीति का प्रथम शिकार निम्नलिखित में से कौन हुआ? तो अब तो सीधा आंसर बता सकता हूँ ना, अठारह सौ उनचास में सतारा, झांसी अठारह सौ तिरपन, करौली अठारह सौ पचपन और जैतपुर और संबलपुर क्रमशः अठारह सौ उनचास में। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, तो यहाँ पूछा जा रहा है कि जेम्स एंड्रयू रैमजे भारत के किस गवर्नर जनरल का वास्तविक नाम था? A Lord Dalhousie, B Lord Canning, C Lord North या डी लॉर्ड कर्जन। चलिए सही आंसर है इसका option number A, Lord Dalhousie का पूरा नाम जेम्स एंड्रयू रैमजे था। डलहौजी तो दरअसल इसको एक उपाधि या एक उपनाम के रूप में जाना जाता था, जो कि लिया गया था इसके अर्ल ऑफ डलहौजी से। ठीक है, अर्ल ऑफ डलहौजी इसे कहा जाता था और वहीं से ले लिया गया लॉर्ड डलहौजी। ठीक है, इसकी नियुक्ति 1848 से अठारह सौ पचपन छप्पन की अवधि तक भारत के गवर्नर जनरल के रूप में हुई थी। यहाँ बताइए कि अंग्रेजों द्वारा सिंध विजय संपन्न हुआ ए लॉर्ड एलनबेरो के समय में, बी लॉर्ड हार्डिंग, हार्डिंज के समय में, सी लॉर्ड ऑकलैंड के समय में या डी लॉर्ड एमहर्स्ट के समय में। चलिए सही आंसर है इसका option number A, Lord Ellenborough के समय में अंग्रेजों द्वारा सिंध विजय को संपन्न किया गया था और यह विजय हुई थी अठारह में। ठीक है, देखिए लॉर्ड एलनबेरो का काल था 1842 से लेकर के 1844 तक और उसी दौरान अगस्त अठारह में सिंध को पूर्ण रूप से ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया था और यह परिणाम था प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध का। ठीक, चलिए अगले प्रश्न को देखिए। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि सिंध पर ब्रिटिश ने कब्जा किया, तो सीधा आंसर बता सकता हूँ ना आप, अठारह में। नेक्स्ट बताइए, काल था, समय था लॉर्ड एलनबेरो का। ठीक है, एलनबेरो कब से कब तक भारत का गवर्नर जनरल रहा? 1842 से लेकर के 1844 तक। महत्वपूर्ण घटना, सिंध का भारत में पूर्ण रूप से विलय हुआ, प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध भी हुआ। यहाँ बताइए निम्नलिखित में से कौन अवध का ब्रिटिश रेजिमेंट था, रेजिडेंट था जब अवध का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हुआ? ऑप्शन ए है James Outram, B W H Sleeman, B C Bishop R Heber या डी जन, जनरल लो।
चलिए सही आंसर है इसका option number A, James Outram उस समय ब्रिटिश रेजिमेंट था जब अवध का जो है ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हुआ था। दरअसल जेम्स आउट्रम की रिपोर्ट को ही आधार बना करके ब्रिटिश साम्राज्य का, ब्रिटिश साम्राज्य में अवध का विलय किया गया था। देखिए इसके पहले जो है अठारह सौ चौवन में स्लीमैन था वहाँ का रेजिडेंट, लेकिन बाद में अठारह सौ चौवन में स्लीमैन को हटाकर उसके स्थान पर जेम्स आउट्रम को अवध का ब्रिटिश रेजिडेंट बनाया गया था और उसने कहा कि अवध का प्रशासन बहुत ही दूषित तथा जनता की अवस्था बहुत ही शोचनीय है और इसी रिपोर्ट को आउट्रम की रिपोर्ट कही गई और इसी आधार पर अवध का अधिग्रहण कर लिया गया। अंततोगत्वा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय जो है लखनऊ में जो ब्रिटिश रेजिडेंट था वह था हेनरी लॉरेंस और इसी दौरान यानी कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान ब्रिटिश रेजिडेंट हेनरी लॉरेंस की मृत्यु भी हो जाती है या विद्रोहियों के हाथों मारा जाता है। जाहिर सी बात है इतना गलत करोगे तो कुछ गलत तो आपके साथ भी होगा ही। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि भारत में प्रथम रेलवे लाइन किस ब्रिटिश गवर्नर के समय बिछाई गई थी? A Lord Dalhousie, B Lord Curzon, C Lord Wellesley या डी लॉर्ड लिटन। चलिए सही आंसर है इसका option number A Lord Dalhousie के शासनकाल में अठारह सौ तिरपन में भारत में प्रथम रेलवे लाइन बिछाई गई थी। बंबई से ठाणे के बीच में ट्रेन चली थी, बंबई के बोरी बंदर रेलवे स्टेशन से लेकर के ठाणे तक, और रेलवे का संचालन किया था किसने बताइए? इसने किया ग्रेट इंडियन पेनिनसुला रेलवे द्वारा जो है प्रथम रेल यात्रा का संचालन किया गया था। यहाँ बताइए, यहाँ पूछा जा रहा है कि भारत में प्रथम रेल लाइन का निर्माण किन नगरों के बीच हुआ? ऑप्शन है ए हावड़ा और श्रीरामपुर, बी बम्बई और थाने, सी मद्रास और गुंटूर या डी दिल्ली और आगरा। चलिए अभी अभी बात हुआ बम्बई के बोरीबंदर स्टेशन और थाने के बीच जो है प्रथम रेल लाइन का निर्माण हुआ। संचालन जो है इस प्रथम रेल यात्रा का ग्रेट इंडियन पेनिनसुला रेलवे द्वारा किया गया। और यहाँ बताइए भारत में पहली रेलवे लाइन कब शुरू हुई थी? तो अब तो सीधा आंसर बता सकते हैं ना कि डलहौजी के काल में अठारह सौ तिरपन में, ठीक है, बम्बई से ठाणे के बीच। नेक्स्ट की किस कंपनी ने सर्वप्रथम भारत में रेल यात्रा प्रारंभ की? A Eastern Railway, B Great Indian Peninsula Railway, C Madras Railway या डी अवध तिरहुत रेलवे। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ तिरपन में बम्बई के बोरी बंदर स्टेशन से थाने के मध्य जो है भारत की सर्वप्रथम रेल यात्रा डलहौजी के काल में प्रारंभ हुई थी और इसको जो है ग्रेट इंडियन पेनिनसुला रेलवे द्वारा संचालित किया गया था। नेक्स्ट और आज के लेक्चर का प्रश्न उत्तर के माध्यम से अंतिम प्रश्न बताइए, ब्रिटिश भारतीय राज्य क्षेत्र का अंतिम प्रमुख विस्तार हुआ ए डफरिन के समय में, बी डलहौजी के समय में, सी लिटन के समय में या डी कर्जन के समय में।
चलिए, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, डफरिन के समय में ब्रिटिश भारतीय राज्य का अंतिम रूप से प्रमुख विस्तार हुआ था। दरअसल डफरिन के इस समय तृतीय आंग्ल मैसार युद्ध में आंग्ल आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ 1885 में और 1 जनवरी 1886 को बर्मा को ब्रिटिश भारत में मिला दिया गया, जो ब्रिटिश भारतीय राज्य क्षेत्र का अंतिम प्रमुख विस्तार था और इस समय वायसराय था लॉर्ड डफरिन। तो चलिए, इस प्रश्न के साथ ही जो है आज के प्रश्नोत्तर माध्यम से चर्चा का चर्चा का नहीं, चर्चा को समाप्त किया जाता है। और चलिए बात कर लेते हैं अपने पिछले लेक्चर के प्रश्नोत्तर के बाद छूटे हुए महत्वपूर्ण तथ्यों को बारे में, ठीक है। तो देखिए, अपने पिछले लेक्चर में हमने बात की थी ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब और एक अन्य चैप्टर क्षेत्रीय राज्य मैसूर और पंजाब के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब के बारे में, जो प्रश्नोत्तर के माध्यम से छूटे हुए महत्वपूर्ण तथ्य हैं। तो सबसे पहले देखते हैं, देखिए मुर्शिद कुली खां जिसका समय था 1717 से लेकर के 1727 तक, वह मुगल सम्राट द्वारा स्वतंत्र रूप से नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर था। मुर्शिद कुली खां ने अपनी राजधानी ढाका से स्थानांतरित करके मकसूदाबाद को बनाया और इस नगर का नाम बदल करके मुर्शिदाबाद रख दिया। मुर्शिद कुली खां द्वारा जो है भूमि बंदोबस्त की इजारा व्यवस्था आरंभ की गई थी। इसके बाद बात करते हैं अलीवर्दी खां के बारे में। तो देखिए, अलीवर्दी खां ने यूरोपियों की तुलना मधुमक्खियों से की थी। इसका समय था 1740 से लेकर के 1756 तक का। और यूरोपियों की तुलना मधुमक्खियों से करने के साथ साथ उसके द्वारा कहा गया था कि यदि इन्हें न छेड़ा जाए तो वे शहद देंगे और यदि छेड़ा जाए तो वे काट काट कर मार डालेंगी। चलिए, इसकी मृत्यु के बाद जो है सिराजुद्दौला, उसका दौहित्र जो था यानी कि दामाद जो था वह उत्तराधिकारी बनता है। सिराजुद्दौला के काल में की एक महत्वपूर्ण घटना थी ब्लैक होल की घटना, ठीक है। यह घटना घटित होती 20 जून 1756 को और इस घटना के बारे में अगर बात की जाए तो इस घटना के हुआ क्या था इस घटना में, तो देखिए एक 18 फीट लंबे तथा 14 फीट और 10 इंच चौड़े कक्ष में 146 अंग्रेजों को बंदी बना दिया गया था सिराजुद्दौला के द्वारा और अगले दिन जब उसे खोला गया तो उसमें से केवल 23 अंग्रेज ही जीवित बचे थे, ठीक है। इस घटना इस घटना का वर्णन जे जेड हालवेल द्वारा किया गया था, जो कि स्वयं इस घटना का भुक्तभोगी और भुक्तभोगी और बचे हुए 23 व्यक्तियों में से एक व्यक्ति था। हालांकि इस घटना की विश्वसनीयता को पर सवाल उठाए जाते हैं, क्योंकि उसी समय जो है एक प्रसिद्ध इतिहासकार थे मुस्लिम गुलाम हुसैन, जिनकी एक पुस्तक थी सियार उल मुतखैरीन, ठीक है। लेकिन इन्होंने कहीं पर भी इस ब्लैक होल की घटना का जिक्र नहीं किया था। चलिए आगे देखते हैं हमारा क्या और प्रश्नोत्तर के माध्यम से छूटा हुआ है और यहाँ पर मिल जाता है। तो देखिए, क्लाइव का शासनकाल सत्रह सौ सत्तावन से 1760 और 1765 से सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी तक था। इसी के समय जो है अंग्रेजी सैनिकों का एक विद्रोह हुआ जिसे श्वेत विद्रोह कहा गया, ठीक है। बंगाल को इसने एक लुटेरा राज्य के रूप में स्थापित किया था। लुटेरा राज्य का संदर्भ यह है यहाँ पर कहने का कि बंगाल को खूब लूटा गया इसके द्वारा।
और इसे जो है विलियम स्मिथ द्वारा, विलियम पिट द्वारा स्वर्ग से उतरा हुआ सेना नायक हेवन बॉर्न जनरल कहा गया था। जरा सोचिए अंग्रेजों के लिए यह कितना महान था, लेकिन हमारे लिए यह उतना ही बुरा साबित हुआ। अन्य चीज़ें देखते हैं जो हमारा प्रश्नोत्तर के माध्यम से चर्चा करने से रह गया था। तो देखिए बात करते हैं मीर कासिम को लेकर के। इसका समय था 1760 से लेकर के 1763 तक। देखिए मीर कासिम जो है बंगाल का नवाब बनने से पहले जो है पूर्णिया तथा रंगपुर का फौजदार भी रह चुका था। इसने जो है अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित कर ली थी ताकि अंग्रेजों का हस्तक्षेप अधिक न हो उसके प्रशासन में। देखिए मीर कासिम द्वारा, मीर कासिम ने सेना का गठन यूरोपीय पद्धति से किया और इसके द्वारा मुंगेर में तोप एवं तोड़दार यानी कि मैच लॉक गन बनाने की व्यवस्था की गई। इसके अतिरिक्त राज्य की आर्थिक स्थिति में सुधार करने के लिए इसके द्वारा काफ़ी प्रयास किए गए और जिन अधिकारियों ने भ्रष्टाचार या गबन किया था उन पर बड़े-बड़े जुर्माने भी लगाए गए और साथ ही कुछ नए कर भी लगाए गए थे। नेक्स्ट देखते हैं हमारा क्या और चर्चा में रह गया है। तो बाकी अन्य चीज़ों के बारे में हमने बात की थी। लास्ट का यह जो है यहाँ पर देखिए 1765 में अंग्रेजों द्वारा सिलहट की दीवानी प्राप्त की गई तथा बर्मा युद्ध के बाद स्लाट द्वारा सिलहट को जयंतिया तथा गारो पहाड़ियों से जोड़ने के लिए सड़कों का निर्माण किया जाने लगा। किसके द्वारा? स्कॉट द्वारा, ठीक है, नाम याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। तो इसके द्वारा जो है सिलहट को जयंतिया और गारो पहाड़ी क्षेत्रों से जोड़ने के लिए सड़कों का निर्माण किया जाने लगा, जिसके विरुद्ध स्वरूप इन पहाड़ियों पर रहने वाली खासी जनजाति के लोगों द्वारा लोगों ने अपने नेता तीरथ सिंह के नेतृत्व में विद्रोह कर दिया था, ठीक है। यहीं पर अंग्रेज सर्वप्रथम आदिवासी जनजातियों के संपर्क में आए थे और वे आदिवासी जनजातियां थी खासी जनजातियां। कारण था यह कि इसके द्वारा जो है सिलहट को जयंतिया और गारो पहाड़ियों से जोड़ने का जोड़ने के लिए सड़क का निर्माण किया जा रहा था, जिस कारण इनकी भूमि को अतिक्रमित, अतिक्रमण किया जा रहा था इनकी भूमि पर सरकार के द्वारा या फिर स्कॉट के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट और लास्ट के एम पनिक्कर जो है 1765 से 1772 के काल को डाकुओं का राज्य कहता है बंगाल में, ठीक है। चलिए बाकी अन्य चैप्टर क्षेत्रीय, क्षेत्रीय राज्य मैसूर और पंजाब के बारे में हम बात कर लेंगे अपने अगले लेक्चर में, जो कुछ भी हमारा प्रश्नोत्तर के माध्यम से छूटा हुआ है। तो फिलहाल आज के लेक्चर में बस इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.